हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर मनोज कुमार सिंह आपका स्वागत करता हूं Manoj IAS YouTube channel में। और आज आपको इतिहास का दूसरा पार्ट मैं लेकर आया हूं, जिसमें आप प्रीवियस जो है प्री एग्जाम्स के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है ये टॉपिक। और हड़प्पा सभ्यता, मेलुहा सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता एक ही सभ्यता के नाम हैं। इस सभ्यता के बारे में आज हम लोग विधिवत चर्चा करेंगे और ये देखेंगे कि किस तरह से यह सभ्यता हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण रही है, क्या यह भारतीय संस्कृति का सम्मान है, सभ्यता का गौरव है, इसका हम चर्चा करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि हड़प्पा सभ्यता या मेलुहा सभ्यता क्या है। हड़प्पा सभ्यता, मेलुहा सभ्यता, कांस्य युगीन सभ्यता। अगर बात करें इसे इंडस वैली सिविलाइजेशन कहा जाता है और यह जो है ईसा पूर्व ईसा पूर्व बीसी जो है 2600 से लेकर 1900 बीसी तक है, इसका विस्तार, समय का विस्तार दिखाई देता है। यह सभ्यता जो है अगर देखा जाए तो यह जो है सुतकाकोह तक फैला हुआ है। इधर आपका जो है काबुल को टच कर रहा है, इधर आपको रन ऑफ कच्छ, इधर आपको यमुना रिवर जो बह रही है, काबुल रिवर है वहाँ, या ये जो है आपकी यमुना रिवर है, यहाँ पर भी ये फैला हुआ है, घग्गर नदी के किनारे है। और ये आपका जो है झेलम रिवर के किनारे, इंडस सिंधु नदी के किनारे, ठीक है, रावी नदी के किनारे, चेनाब के किनारे और इंडस रिवर यहाँ भी है, ये जो फैली हुई है। और इनके बीच के क्षेत्र को ही ये हम देखते हैं ये कौन-कौन से नदियों के बीच में फैली हुई हैं। तो इन सभ्यताओं की चर्चा करेंगे हम। और ये जो है आपका जो है इसको देखते हैं कि किस तरह से इसका विस्तार हुआ है, ठीक है। ये इसका विस्तार क्षेत्र है, आप ये जान लीजिए। तो ये जो है इसका जो है देखते हैं। अब इसका विस्तार की बात करें सैंधव सभ्यता की, सैंधव सभ्यता के विस्तार की बात करें अगर, तो सिंधु सभ्यता का विस्तार अगर बात करें तो यह मांडा चिनाब नदी के तट पर स्थित है। मांडा यह कश्मीर में है, कहाँ पर है? कश्मीर में। यह इसकी उत्तरी सीमा है मांडा। इसकी पश्चिमी सीमा है सुतकांगेडोर दास्क नदी के तट पर है। ये कहाँ पर है? दास्क नदी के तट पर है। ये कहाँ पर है? दास्क नदी के तट पर है। दायमाबाद प्रवरा नदी के किनारे है। यह महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र में है ये। ये जो है आपका जो है, है अफगानिस्तान में। और ये आलमगीरपुर, आलमगीरपुर जो है हिंडन, हिंडन नदी है गाजियाबाद के पास से, ये बागपत में पड़ता है। कहाँ पर? बागपत, बागपत यूपी में पड़ता है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है ये क्षेत्र। यहाँ तक इसका विस्तार है। इसीलिए इस सभ्यता को जो है त्रिको मतलब त्रिभुजाकार सभ्यता कहा गया। क्या कहा गया? त्रिभुजाकार सभ्यता कहा गया। ये देखिए इसमें त्रिभुज की आकृति बनती है। क्या बनती है आकृति? त्रिभुज की आकृति बनती है। एक त्रिभुज, दो त्रिभुज, तीन त्रिभुज, चार त्रिभुज, त्रिभुज की आकृति इसकी बन जाती है। सेंटर से अगर ले लिया जाए तो ये त्रिभुज बनता है और इस तरह इसे त्रिभुजाकार संस्कृति के नाम से भी जाना जाता है। इसका आकार जो है त्रिभुजाकार था। इस तरह से यह सभ्यता जानी जाती है। अब बात करते हैं कि इस सभ्यता की खोज आपको बता दें, एक, एक जो है ऐसी घटना है कि पाकिस्तान में रेलवे लाइन बिछाने का कार्य चल रहा था। पाकिस्तान उस समय अविभाजित भारत था, अविभाजित भारत में था और उस समय ये जो है कार्य चल रहा था। किस तरह का? ये जो है पुरातत्व भारत दायमाबाद, ये जो है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक जो है महानिदेशक थे ये, और उसी समय ये खोज हुआ था। और खोज के बाद इसके बारे में कहा जाता है कि बाद में इसको जो है निर्देशित करके खुदाई इसकी हुई है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक सर जॉन मार्शल के निर्देश पर वर्ष 1921 में दयाराम साहनी ने पंजाब पाकिस्तान के तत्कालीन मांटगोमरी जिले में रावी नदी के बाएं तट पर स्थित हड़प्पा के टीले का उत्खनन कराया। इसलिए हड़प्पा इसका पहला पुरास्थल होने के कारण इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हड़प्पा सभ्यता भी नाम दिया गया। इसे हड़प्पन सभ्यता के नाम से जाना जाता है। वर्ष 1922 में राखल दास बनर्जी ने सिंध प्रांत के लरकाना जिले, सिंध प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के दाहिने तट पर स्थित मोहनजोदड़ो के टीले का पता लगाया। मोहनजोदड़ो मुअनजोदारो, मोहनजोदारो का शाब्दिक अर्थ है मृतकों का टीला। वास्तव में मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला, क्योंकि भारी मात्रा में यहाँ से समाधान प्राप्त हुए थे, इसीलिए इसको मृतकों का टीला भी कहा जाता है।
नामकरण की बात करें तो सिंधु सभ्यता के जो नामकरण हुआ था, मार्शल सिंधु सभ्यता का नाम का प्रयोग करने वाले पहला पुरातात्विक व्यक्ति थे। हड़प्पा सभ्यता कांस्य युगीन तथा संस्कृति ताम्रपाषाणिक प्राक हड़प्पन में देखने को मिलता है। प्रथम पुरा स्थल हड़प्पा के नाम से ज्ञात हड़प्पा सभ्यता सभ्यता इसको कहा गया। उत्तर में यह मांडा, इसके विस्तार की बात करें, उत्तर में यह मांडा अखनूर जम्मू कश्मीर से दक्षिण में दायमाबाद अहमदनगर महाराष्ट्र और पश्चिम में सुतकांगेडोर बलूचिस्तान पाकिस्तान में से पूर्व में आलमगीरपुर बागपत उत्तर प्रदेश तक विस्तृत कांस्यकालीन आद्य ऐतिहासिक काल का यह अंग है, क्योंकि इसकी उपलब्ध चित्राक्षर लिपियां 400 अक्षरों वाली थी, अभी तक नहीं पढ़ी जा सकी हैं, जिसके कारण इसको आदि ऐतिहासिक काल में रखा गया। हड़प्पा की प्रथम जानकारी चार्ल्स मेसन ने 1926 में दी। फिर एल एस आई के अध्यक्ष कनिंघम 1826 में इसकी पहली बार जानकारी प्राप्त हुई थी। फिर ए एस आई के अध्यक्ष कनिंघम ने अठारह से 56 में हड़प्पा की यात्रा की, किंतु ये लोग इसकी महत्ता एवं पुरातनता को नहीं समझ सके। आपको बता दें अठारह में भारत में पहली बार रेलवे लाइन बिछाई गई और जब रेलवे लाइन का प्रारंभ हुआ भारत में, उसी दौरान जो है जब खुदाई हो रही थी, खुदाई के दौरान ही यह पता चला कि हड़प्पा सभ्यता जो है, हड़प्पा सभ्यता जो है यह जो है यहाँ से निकली और उसी दौरान इसका जो है
चार्ल्स मेसन्स और कनिंघम महोदय ने इसकी यात्रा की, किंतु उसके महत्व को समझ नहीं सके। इसका सही अंदाजा तब लगा जब
एस ए आई के अध्यक्ष मार्शल के निर्देशन में दयाराम साहनी ने हड़प्पा पुरान्वेषण उन्नीस सौ उन्नीस सौ तेईस चौबीस में किया। 1924 में मार्शल ने लंदन में इस सभ्यता के खोज की घोषणा की। आपको बता दें, अगर ये पूछता है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज की चर्चा लंदन में कौन किया था, तो आप जान लीजिए कौन, मार्शल ने किया था। हड़प्पा की खोज की चर्चा सर्वप्रथम कहाँ हुई, तो लंदन में हुई। ये दो प्रश्न यहाँ से बन रहे हैं।
कालांतर में इस सभ्यता के हजारों स्थलों की खुदाई हुई जो आज भी जारी है। पुरातात्विक खुदाई से वैदिक सभ्यता से पहले की सभ्यता का पता चला, जिसकी प्रधान विशेषता उसका नगर, उसकी नगरीकरण है। आपको बता दें, हड़प्पा सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। कैसी सभ्यता थी? नगरीय सभ्यता थी और यह इसकी सबसे बड़ी विशेषता थी। यह नगरीय सभ्यता थी और नगरीय सभ्यता ही इसकी सबसे बड़ी विशेषता थी। नगरीय सभ्यता होने के कारण यह सभ्यता निश्चित रूप से विश्व की सर्वश्रेष्ठ सभ्यताओं में से एक थी। सवाल उठता है कि, सवाल अब यह उठता है कि इसका उदय एवं विकास कैसे हुआ। इस संदर्भ में मुख्यतः दो मत हैं। इस संदर्भ में अगर हड़प्पा सभ्यता के विकास और उद्भव की बात किया जाए तो इसके संबंध में दो मत प्रचलित हैं। पहला मत कहता है, पहला मत यह कहता है कि John Marshall, Gordon Childe, Mortimer Wheeler, D H Gordon आदि के मुताबिक इस सभ्यता के विकास की प्रेरणा सांस्कृतिक विसरण के अनुसार मेसोपोटामिया से मिली। विसरण मीन्स होता है फैलाव, और ये माना जाता है कि ये जो विद्वान हैं John Marshall, Gordon Childe, Mortimer Wheeler, D H Gordon आदि के अनुसार सिंधु सभ्यता का उद्भव मेसोपोटामिया की सभ्यता के कारण हुआ होगा। मेसोपोटामिया सभ्यता जानते हैं दजला और फरात नदी के बीच में ईरान की विकसित सभ्यता थी। दोनों सभ्यताओं में साम्य की अगर बात करें, अगर ये उसका उदाहरण देखा जाए कि आखिर दोनों सभ्यताएं एक सभ्यता कैसे थी, तो दोनों की अगर बात किया जाए मेसोपोटामिया की सभ्यता और इसकी बात करें तो दोनों में नगरीय जीवन का विकास हुआ। हड़प्पा सभ्यता और जो है मेसोपोटामिया, दोनों की सभ्यताओं में नगरीकरण का विकास दिखाई देता है। चाक पर निर्मित, चाक पर निर्मित जो है मृदभांड दिखाई देते हैं। लेखन कला का विकास दिखाई देता है। कांस्य ताम्र के साथ पाषाण उपकरणों का विकास, कच्ची एवं पक्की ईंटों से निर्मित भवन, ये चार पांच जो विशेषताएं हैं, ये पांचों विशेषताएं हड़प्पा और मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया दोनों में दिखाई देती है। मेसोपोटामिया और इसमें दोनों में ये विशेषताएं दिखाई देती हैं।
किंतु इतनी किंतु इतनी समानता किसी भी दो विकसित सभ्यता के मध्य पाई जा सकती है। कई कसौटियों पर हड़प्पा सभ्यता मेसोपोटामिया से भी उन्नत प्रतीत होती है और कहीं एक दूसरे से बिल्कुल अलग जैसा प्रतीत होती है, जैसा कि मेसोपोटामिया की लिपि किलाक्षर लिपि है और उसमें केवल सौ चिन्ह है। अगर बात करें तो मेसोपोटामिया की जो लिपि है वो किलाक्षर लिपि है। कैसी लिपि है? किलाक्षर लिपि है और, और उसमें केवल सौ चिन्ह है, जबकि जो मेसोपो जो सिंधु सभ्यता की लिपि है और जबकि हड़प्पा लिपि में चित्राक्षर लिपि है और इसमें जो है 400 चिन्ह जो है मिले हैं। कितने पाए गए हैं? मेसोपोटामिया के शहर हड़प्पाई शहरों की भांति योजनाकृत नहीं थे और हड़प्पाई शहर जो हैं वह जो है मेसोपोटामिया की सभ्यता की तरह नहीं थे, बल्कि ये क्या थे? एक सुव्यवस्थित नगरीकरण की तरह बनाए गए थे। हड़प्पाई जल निकास व्यवस्था में मेसोपोटामिया से श्रेष्ठ थी। हड़प्पाई सभ्यता जल निकासी व्यवस्था में मेसोपोटामिया की सभ्यता से श्रेष्ठ थी। इतना ही कहा जा सकता है कि दोनों के बीच व्यापारिक संबंध व्यापारिक संबंध थे, जिसका कुछ प्रमाण मिलता है। इस व्यापारिक विकास का संतुलन भी हड़प्पा के पक्ष में ही प्रतीत होता है। अगर इसका संतुलन जो है कहाँ प्रतीत होता है? हड़प्पा सभ्यता के पक्ष में ही प्रतीत होता है। दूसरे मत के लोगों की अगर बात की जाए, दूसरे मत के लोग इस सभ्यता के विकास के लिए स्थानीय उत्पत्ति पर बल देते हैं। इसमें Piggott, Allchin Welfare Service, J F Dace, Rafiq Mughal आदि हैं। इन अन्वेषकों ने हाल के वर्षों में हड़प्पाई क्षेत्रों की विभिन्न स्तरीय खुदाई की बदौलत नवपाषाण काल, धातु काल के आरंभ आदि काल में पशुचारण एवं कृषि के विकास के साथ ग्राम्य संस्कृतियों के विकास का प्रमाण इकट्ठा किया है, किंतु खुदाई की अपर्याप्तता, लंबवत खुदाई एवं बहुत से प्रमाणों के विनष्ट हो जाने तथा सैंधव लिपि को पढ़ने में असमर्थता की वजह से मेसोपोटामिया की तरह हड़प्पाई सभ्यता के विकास का क्रमिक चरण पर्याप्त स्पष्ट नहीं है। इसके बावजूद इसके प्राक हड़प्पाई सभ्यता के उदय की बात मानी जा सकती है। जिस क्रम में कालांतर में हड़प्पाई सभ्यता के उन्नत चरण में कई सांस्कृतिक विशेषताएं स्पष्ट हुई हैं, जैसे कि चाक निर्मित मृदभांड, ईंट निर्मित भवन, कृषि का विकास। कुक्कुदमान बैल, कुक्कुदमान माने डीलदार बैल, जो बैल होता तो उसमें कुबड़ पर इस तरह के डील बनी होती, इसे डीलदार बैल बोलते हैं। मुहरों का विकास आदि दिखाई देता है। डॉक्टर लक्ष्मण स्वरूप तथा रामचंद्र सिंधु और वैदिक सभ्यता दोनों के निर्माता के रूप में आर्यों को मानते हैं। डॉक्टर लक्ष्मण स्वरूप और रामचंद्र सिंधु सभ्यता और आर्यों, आर्य सभ्यता दोनों सभ्यताओं का निर्माता जो है आर्यों को स्वीकार करते हैं। राखल दास बनर्जी, राखल दास बनर्जी, राखल दास बनर्जी जो इस अन्वेषण में मुख्य भूमिका निभाए थे, इस सभ्यता का निर्माता द्रविड़ों को मानते। द्रविड़ मीन्स होता साउथ, दिल्ली वाले जो आर्य नहीं थे, आर्य के अतिरिक्त जो जाति थी उसको द्रविड़, द्रविड़ या अनार्य कहा गया। क्या कहा गया? अनार्य कहा गया। प्राक हड़प्पाई अथवा ग्रामीण हड़प्पा सभ्यता के क्षेत्र का विस्तार। अब इन सभी बातों को समझने के लिए हमें सबसे पहले क्या समझना होगा? सबसे पहले हमें समझना होगा कि क्या हड़प्पाई लोग ही, हड़प्पाई लोग ही प्राक हड़प्पाई लोग अथवा ग्रामीण सभ्यता का विस्तार क्षेत्रवार विकास कैसे हुआ और क्या इन्हीं सभ्यताओं से सैंधव सभ्यता का विकास हुआ, इस बात के, इस बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। प्राक हड़प्पाई अथवा ग्रामीण सभ्यता के क्षेत्रवार विस्तार की बात करें तो बलूचिस्तान एवं सिंध में इस संस्कृति का वर्गीकरण स्टुअर्ट पिगट ने पांडुरंगीय मृदभांड पीले, पीली मिट्टी से बनाए गए मृदभांड मीन्स घड़ों से दक्षिणी संस्कृति एवं लाल रंगीय मृदभांड रेड लाल गेरू की तरफ पिते हुए मृदभांड उत्तरीय क्षेत्र वाली संस्कृति में किया है। पांडु रंगीय मृदभांड का उपविभाजन तीन भागों में किया गया, क्वेटा संस्कृति, कुल्ली संस्कृति, आमरी नाल संस्कृति में किया गया।
क्वेटा संस्कृति, इसके प्रमुख स्थल किली गुल मोहम्मद। क्वेटा संस्कृति के प्रमुख पुरास्थलों में किली गुल मोहम्मद, दम्ब सदात, पिराक दम्ब, यहाँ मंद गति से चाक पर मृदभांडों का निर्माण किया गया होगा। यहाँ के पुरावशेषों में मातृदेवी की मृणमूर्तियां उल्लेखनीय हैं। टोगाऊ मृदभांड इसी संस्कृति का अंग माना जाता है। इन संस्कृतियों को टोगाऊ कहा जाता है। टोगाऊ मृदभांड इसी संस्कृति का अंग है, जिसकी खोज मिश्र आ, मिस दकार्दी ने किया था। कुल्ली संस्कृति, इसका अन्वेषण आरएल टाइन ने किया। इसके मृदभांडों का विभाजन दो भागों में कुल्ली मृदभांड और हड़प्पा मृदभांडों के साथ प्राप्त कुल्ली मृदभांडों के इसके मृदभांड अधिकांशतः अलंकृत हैं, जिस पर कुकुदमान वृषभ के चित्र उल्लेखनीय हैं। संभवतः है नारी की मृणमूर्तियां मिली हैं। इस संस्कृति का एक महत्वपूर्ण पुरास्थल है। इस संस्कृति का एक महत्वपूर्ण पुरास्थल है जहां कच्ची ईंटों का मकान बनाना आरंभ हो गया था। कुल्ली में मृतकों के दाह संस्कार तथा मेही में दफनाने की प्रथा रही होगी। अस्थि कलश के साथ आवश्यक वस्तुएं भी पाई गई। आपको बता दें, अगर ये पूछता है कि किस संस्कृति से, प्राक हड़प्पन के किस संस्कृति से शवों के साथ उसके जीवन की आवश्यक वस्तुएं प्राप्त हुई हैं, तो अब क्या लिखे, क्या लिखेंगे आप? कुल्ली संस्कृति लिखेंगे। क्या लिखेंगे? कुल्ली नाल संस्कृति कहा जाता है इसको। अब बात करते हैं आमरी नाल संस्कृति। आमरी नाल संस्कृति की खोज उन्नीस सौ उनतीस में मजुमदार एवं व्यापक उत्खनन जे एम कजाल ने किया। यहाँ के पुरावशेषों को प्राक हड़प्पा, आमरी सहित हड़प्पा और हड़प्पा झूकर झांकर, झूकर झांगर संस्कृति तक अनवरत विकसित होते पाते हैं। नाल की खोज हरग्रीव्स ने किया। यहाँ मकान निर्माण में पत्थरों की दीवारों का प्रयोग होता था। आमरी और नाल में पशु एवं नारी की मूर्तियां नहीं मिली। आपको बता दें, नाल संस्कृति जो थी, आमरी नाल संस्कृति में जो नाल संस्कृति थी, नाल चरण था, इस चरण में पशु एवं नारी की मूर्तियां नहीं मिली हैं। जाब संस्कृति की बात करें तो लाल रंग के मृदभांडों पर काले रंग का अलंकरण है। इसके प्रमुख स्थल राणा घुंडई, इसके प्रमुख स्थल राणा घुंडई, मुगल घुंडई, पेरियानो घुंडई और डाबर कोट हैं। आप जान लीजिए कि जाप संस्कृति के राणा घुंडई, मुगल घुंडई, पेरियानो घुंडई, डाबरकोट घुंडई इसके प्रमुख पुरास्थल रहे हैं। इन पुरास्थलों में इसके बारे में कहा गया कि इन पुरास्थलों से ही इसका विकास हुआ है। कोट दीजी, इसकी खोज जो है, कोट दीजी की बात करें, सिंध तथा पंजाब में प्राक हड़प्पन, प्राक सैंधव संस्कृतियां जो मिली हैं उनमें कौन कौन सी थी? सिंध में जो मिली है कोट दीजी नाम से जानी जाती है। इसकी खोज 1955 में फजल अहमद ने की थी, फजल अली ने इसका किया था। उत्खनन से यहाँ प्राक सैंधव व सैंधव दोनों संस्कृतियों के बारे में जानकारी मिलती है। यहाँ के उत्खनन से 16 स्तर मिले हैं। कितने स्तर मिले हैं? 16 स्तर मिले हैं। 16 स्तर जो मिले हैं, इन 16 स्तरों से ही इसके बारे में, संस्कृति के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। इनमें से 12 प्राक हड़प्पा के, तेरहवां संक्रमण काल का, शेष तीन सैंधव काल का है। अवशेषों से संकेत मिलता है कि कोट दीजी की प्राक सैंधव संस्कृति अग्निकांड का शिकार हुई थी। खोज से पता चलता है कि प्राक सैंधव संस्कृति जो कोटदीजी थी, इसका विनाश जो है अग्निकांड के कारण हुआ था। किसके कारण हुआ था? अग्निकांड के कारण इसका विनाश हुआ था। हड़प्पा 1946 में इसकी खुदाई जो है प्राक हड़प्पा काल के स्तर की है। रा सराय कोला, जलीपुर, जलीलपुर आदि यहाँ के प्रमुख पुरास्थल हैं। ये पंजाब में है।
राजस्थान में जो प्राक हड़प्पन सभ्यता मिली है यह 1950 से तिरपन में खोजी गई थी के बीच अमलानंद घोष ने इसका उत्खनन करवाया था। दो दर्जन पुरास्थलों की खोज इन्होंने की थी। कालीबंगा प्राक हड़प्पाई मृदभांड परंपरा की बनावट एवं अलंकरण की दृष्टि से कोट दीजी, आलम, आमरी, हड़प्पा आदि प्राक हड़प्पा परंपरा के निकट है। कालीबंगा प्राक हड़प्पा संस्कृति काल की सर्व महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि यहाँ से जुते हुए खेत प्राप्त हुए हैं। तो प्रश्न पूछता है जुते हुए खेत कहाँ से प्राप्त हुए हैं, तो आप बताएंगे जुते हुए खेतों के साक्ष्य जो है हड़प्पा से प्राप्त, हड़-, कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं। हरियाणा से अगर प्राक हड़प्पा के साक्ष्य की बात करें तो जींद जिला में राखीगढ़ी, हिसार, बनावली यहाँ के मृदभांड कालीबंगा में मिलते हैं। मृदभांड जो है, मुद्रा भांड जो है कहाँ से मिले? कालीबंगा से मिलते जुलते रहे हैं। ये जो है कालीबंगा से मिलते जुलते हैं, ये इसके प्रमुख पुरास्थल रहे हैं प्राक हड़प्पा के। अभी एक पुरास्थल जो विदेश में है वह कौन है उसके देख लेते हैं, बलूचिस्तान। बलूचिस्तान जो पाकिस्तान में है, यहाँ से भी एक पुरास्थल मिला है जो प्राक हड़प्पा का विदेशी है। मेहरगढ़ के उत्खनन से कृषि की प्रक्रिया सात हजार से पाँच हजार ईसा पूर्व के बीच प्रारंभ हुई मानी जाती है। चौथी पांचवी शताब्दी तक विकासशील ग्राम्य सभ्यता अस्तित्व में आ जाती है और कालांतर में सरस्वती नदी घाटी भी कृषि कार्य में संलग्न हो जाती है और यहीं से शहरों का विकास प्रारंभ हो जाता है। इन विविध क्षेत्र में विकास कर रही सांस्कृतिक स्थलों ने भौतिक जीवन पद्धतियों में क्षेत्रीय विशिष्टता के साथ ही कुछ पारंपरिक आदान प्रदान भी दिखता है। इन संस्कृतियों के विकास में पारंपरिक आदान प्रदान भी दिखता है।
बाढ़ नियं-, बाढ़ पर नियंत्रण, धात्विक ज्ञान, बढ़ता हुआ पारस्परिक संबंध आदि के बदौलत नगरीयकरण का विकास हुआ। आपको बता दें बाढ़ पर नियंत्रण, धात्विक
ज्ञान हुआ, बढ़ता हुआ पारस्परिक व्यापारिक संबंध आदि से नगरीकरण का विकास हुआ, जिससे कृषि उत्पादन में वृद्धि हुई और कृषि से इतर वर्ग का विकास हुआ। व्यापार आबादी में वृद्धि के साथ अहम आवश्यक विकासों से जुड़ गया।
मिस्र एवं मेसोपोटामिया आधुनिक पाकिस्तान से बड़ा, यह जो है बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर में विस्तृत विरल घनत्व वाली सभ्यता जिसके दो शहरों के बीच प्राय विस्तृत क्षेत्र होता था। यह सभ्यता पाकिस्तान के बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब तथा भारत के पंजाब, जम्मू, कश्मीर, राजस्थान, हरियाणा, गुजरात, संभवतः महाराष्ट्र एवं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में विस्तृत दिखाई देता है। ये जो है ये सभ्यता का विस्तार है। अब बात करें सिंधु सभ्यता बलूचिस्तान, बलूचिस्तान में जो ये सभ्यता थी आपको बता दें, बलूचिस्तान में उत्तरी बलूचिस्तान में सैंधव स्थल नहीं है, किंतु दक्षिणी बलूचिस्तान में इसके कई पुरास्थल पाए गए हैं, जैसे सुतकांगेडोर, सुतकाकोह, बार डाबरकोट, मेहरगढ़। ये जो है बलूचिस्तान में है। पंजाब में है हड़प्पा, डेरा इस्लाम खान और जलीलपुर, रहमान की ढेरी आदि। सिंध में जो इसके पुरास्थल मिले हैं चहुंदड़ो, आमरी, कोटदीजी, जुदे डरो, मोहनजोदड़ो मिला है। इसके बाद सुर्त घोई, मुड़ीगाक, पठानी दम्ब, मूला दर्रे के मुहाने पे स्थित है। जान लीजिए दर्रे के मुहाने पर कभी कभी पूछ लेता है कि दर्रे पर स्थित, दर्रे के मुहाने पर स्थित कौन सा पुरास्थल इसका रहा है। भारतीय क्षेत्रों में इसका विस्तार अगर देखा जाए तो भारतीय क्षेत्रों में इसका मुख्य रूप से जो विस्तार है वह है रोपड़, पंजाब में है रोपड़, और कोटलानिंग, कोटलानी खान, चक छियासी, बाड़ा, संघौला, डेर का माजरा आदि। हरियाणा में है मिताथल, सिसवल, बनावली, राखीगढ़ी, बाड़ा आदि। ये जो है हरियाणा में है, वो पाकिस्तान पंजाब में है। जो भारतीय क्षेत्र है जम्मू में मांडा है, उत्तर प्रदेश में आलमगीरपुर है जो मेरठ, मेरठ बागपत मेरठ के पास ही है, हुलासा और बड़ा गांव ये जो है मेरठ के पास, और इसे एक तरह से देखा जाए तो बागपत में ज़्यादा लगता है, मेरठ में कम लगता है, लेकिन यह जो है किस नदी के किनारे, हिंडन नदी के किनारे पर स्थित है। राजस्थान में लगभग दो दर्जन स्थल मिले हैं जो सरस्वती वर्तमान में घग्गर और दृशद्वती वर्तमान चौतांग नदी के क्षेत्रों में फैले हैं, जैसे कालीबंगा। कालीबंगा भी वहीं पर प्राप्त होता है गग्गर नदी के तट पर। अब गुजरात में सबसे ज़्यादा पुरास्थल प्राप्त हुए हैं। गुजरात में 40 से अधिक स्थल हैं, जैसे रंगपुर, लोथल, प्रभास पाटन, रोजदी, देसलपुर, भगवतराव, सुरकोटदा, धौलावीरा। आप जाने धौलावीरा जो है पूरा स्थल तीन स्तर का है, तीन स्तरों में विभक्त है ये। और लोथल तो आप जानते हैं गोदी था यहाँ का, गोदी अर्थात बंदरगाह था ये पूरा स्थल का जलीय व्यापार। और महाराष्ट्र में दायमाबाद इसका प्रमुख पूरा स्थल प्राप्त होता है। इस सभ्यता के बड़े क्षेत्र क्रमशः मोहनजोदड़ो सबसे बड़ा था, इसके बाद हड़प्पा था। मोहनजोदड़ो को क्या कहा जाता है? मृतकों का टीला कहा जाता है हड़प्पा। इसके बाद धौलावीरा था तीसरा सबसे बड़ा, फिर चौथा कालीबंगा था, फिर गनेरीवाल था बहावलपुर, और फिर राखीगढ़ी था। ये जो है फैला हुआ है। और हड़प्पाई सभ्यता की प्रमुख विशेषताएं, अगर बात करें हड़प्पाई सभ्यता की प्रमुख विशेषताएं क्या थी, तो ध्यान दे लीजिए, यह एक नगरीयकृत सभ्यता थी। हड़प्पा सभ्यता एक नगरीयकृत सभ्यता थी। हड़प्पा सभ्यता कैसी सभ्यता थी? एक नगरीकृत सभ्यता थी और इसके नगर योजनाबद्ध तरीके से विकसित हुए थे, जो ग्रिड पर्यटन, जो किस पर्यटन पर? ग्रिड पर्यटन तथा चेस बोर्ड के समान फैले थे। किस तरह फैले थे? चेस बोर्ड के समान फैले हुए थे। प्रायः नगर पश्चिम में दुर्ग, जहां विशिष्ट महत्व के भवनों का निर्माण होता था, एवं निचला नगर जो रिहायशी क्षेत्र था में विभाजित होते थे। लोथल एवं सुतकोटदा में यह विभाजन नहीं था, जबकि धौलावीरा में नगर तीन भागों में विभाजित था। लोथल आयताकार है जिसके चारों तरफ ईंट की दीवार है। पूरा नगर कच्ची सड़कों की श्रृंखला में विभाजित था, जो प्रायः एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। मोहनजोदड़ो में एक सड़क को पक्की बनाने की कोशिश भी दिखाई देती है। स्वच्छता का पूरा ख्याल रखा जाता था एवं इसके लिए जल निकासी की विश्व की सर्वश्रेष्ठ व्यवस्था थी। बनावली में नाली नहीं पाया गया है, नाली नहीं पाई गई। विविध शहरों के योजना एवं भौतिक सांस्कृतिक के स्तर पर व्यापक एकरूपता इस सभ्यता की प्रमुख विशेषताएं हैं। यद्यपि क्षेत्रगत विशेषताओं का भी दर्शन यहाँ पर होता है।
मकानों की बात करें तो हड़प्पा सभ्यता में मकान कैसे बनते थे? ज़्यादातर श्रेष्ठ भवन भवने दुर्ग के अंदर बनी बनती थी, जैसे सभा भवन, पुरोहित भवन, स्नानागार, अन्नागार आदि। रिहायशी क्षेत्र में छोटे एवं बड़े आकार के अनेक भवनों के अवशेष पाए गए हैं, जिनमें एक से लेकर तेरह तक कमरे पाए गए हैं। भवनों का निर्माण कच्चे एवं पक्के ईंटों से किया गया था। खिड़कियों का अत्यल्प साक्ष्य है, छत छपाट होते थे और लकड़ी का किवाड़ दीवार के मध्य में न होकर एक किनारे पर होता था। मतलब ये जैसे दीवार है, ये पूरा दीवार है और घर के इस कोने पर ही दरवाजे होते थे। यहाँ पर इस तरह से बने होते थे, दरवाजे ऐसे होते थे, एक किनारे पर होते थे। प्रायः मकान में आंगन, स्नानागार, रसोई घर और कहीं-कहीं कुआं भी होता था। मकान में सत्ताईस संबंधित तेरह संबंधित छह के ईंटों का प्रयोग किया गया था, जो ईंट निर्माण की व्यापक व्यावसायिक संभावना का संकेत देता है। मकान के कोने पर एल आकार के ईंटों का प्रयोग किया जाता था। आपको जान लीजिए, मकान जैसे आज के मकान क्या होते हैं, दीवार इधर से आ रही है ऐसे जुड़ जाती है, यहाँ कैसे भी ईंट लगा देते थे, लेकिन पहले इन मकानों पर एल आकार के ईंट लगाए जाते, इस तरह के मकानों के ईंट लगाए जाते जिससे दीवारें एक दूसरे से जुड़ी रहें पूरी तरह। घरों में प्रयुक्त ईंटें छोटी सात दशमलव पाँच गुणित पंद्रह गुणित तीस तथा परकोटे में प्रयुक्त ईंटें बड़ी दस गुणित बीस गुणित चालीस की थी। कालीबंगा के अपवाद को छोड़ कर सामान्यतया ईंट अलंकरण रहित होते थे। केवल कालीबंगा में अलंकरण वाले ईंट मिले हैं, बाकी से जला जगह पर अलंकरण से मुक्त ईंट मिलते थे। परंपरा, प्रेम या फिर व्यावसायिक अल्पवयस्का की दृष्टिकोण परिलक्षित करता है। दीवारों को सीधा बनाने के लिए साहुल का प्रयोग किया जाता था। साहुल मोहनजोदड़ो से प्राप्त होता है। उपयोग किया जाता था। ईंटों का प्रयोग इंग्लिश ब्रांड पद्धति पर किया जाता था। इंग्लिश ब्रांड पद्धति पर इसका प्रयोग किया जाता था।
भवनों में वर्गाकार या आयताकार स्तंभों का प्रयोग हुआ है। मेहरगढ़ में तंबुओं में आवास के साक्ष्य मिले हैं। तंबू इस तरह के आवास के साक्ष्य मिले, तंबू के आवास का। बी एस अग्रवाल ने सैंधव नगरों की पहचान ऋग्वेद में वर्णित असुरों के पैरों से की है। ऋग्वेद में बी एस अग्रवाल ने सैंधव सैंधवपुरों की पहचान ऋग्वेद में वर्णित असुरों के पैरों से की है। असुरों के इनके पुर बताए गए हैं। लिपि का होना, लिपि लिपि का होना क्रमिक और दीर्घावधि प्रक्रिया का संकेतक है। ज्यादातर साक्ष्य वर्गाकार या आयताकार मुहरों पर छपी हुई मिली हैं। लिपि प्राय चित्रात्मक, कुछ सीधी लकीरों वाली, कुछ भाव चित्रात्मक, ज्यादातर साक्ष्य दाएं से बाएं लिपि के हैं, कुछ बाएं से दाएं के भी मिलते हैं और एक से अधिक पंक्ति की लिपि के साक्ष्य बोस्तोफेदन शैली के हैं। अगर एक से अधिक जो साक्ष्य मिले हैं किस शैली के हैं? बोस्तोच्छेदन शैली के हैं, जो कालीबंगा से प्राप्त होते हैं। कहाँ से प्राप्त होते हैं? बोस्तोफेदन जो शैली है यह कहाँ से प्राप्त होती है? कालीबंगा से प्राप्त होती है। बीबी लाल को कालीबंगा से लघुलेख वाले मतपिंड प्राप्त हुए हैं। सर्वाधिक प्रचलित चिन्ह अंग्रेजी का यू की तरह प्रतीत होता है। मृदभांडों पर अंकित चित्रों एवं लिपि के माध्यम से इनकी चित्रा चित्रकला के ज्ञान का पता चलता है। कला की दृष्टि से ज़्यादातर उपयोगितावादी ही रहा था, जो प्रायः सुविधा और उत्पादन से संबद्ध रहा था, जो सुविधा और उत्पादन से संबद्ध रहा है। नोरा जोब बालकोक कंप्यूटर पर काम करने, करके इसे द्रविड़ियन बताया है। लैंगडन एवं हंटर हड़प्पाई लिपि को ब्राह्मी लिपि मानने के पक्ष में हैं। बैडल, रामचंद्रन, एस आर राव ने इसे संस्कृत भाषा माना है। फादर हैरास एवं टी एस बरो इसे आदि द्रविड़ियन मानने के पक्ष में रहे हैं। अब बात करते हैं सैंधव सभ्यता का की अर्थव्यवस्था क्या थी।
सैंधव सभ्यता लोगों की अर्थव्यवस्था। सिंधु एवं सहायक नदियों से बहाकर लाई गई जलोढ़ मिट्टी, सिंधु और उसकी सहायक नदियों के द्वारा बहाकर लाई गई जलोढ़ मिट्टी पर कृषि कार्य के अनुकूल मैदान प्राप्त होता था। सिंधु की भूमि नम मिट्टी जलोढ़ होने के कारण भूमि बसाव, जल की उपलब्धता आदि के भी अनुकूल थी। अतः नदी के दूरस्थ क्षेत्रों में भी बसाव संभव हो सका। हाल के सीमित प्रमाण हैं जो है, ये जो हल के जो है सीमित प्रमाण हैं। ज़्यादातर नुकीले कुदालों का ही कृषि कार्य में प्रयोग होता था। कृषि कार्य में ज़्यादातर प्रस्तर एवं कांस्य निर्मित उपकरणों का इस्तेमाल होता था। मोहनजोदड़ो से मिट्टी के बने एक हल का प्रारूप तथा बनावली सी मिट्टी के बने हल का पूरा प्रारूप प्राप्त होता है। ध्यान दे लीजिए, ये जो क्वेश्चन पूछता है, ये पूछता है मोहनजोदड़ो से एक बना हल बनाने की कोशिश मिलती है, जबकि बनावली से, बनावली जो राजस्थान बनावली है, बनावली से मिट्टी के पूरे के पूरे हल के प्राप्त होते हैं, पूरे के पूरा हल प्राप्त होता है। हड़प्पा से अनाज रखने की तीन खंतियां तथा कालीबंगा से एक के ऊपर एक कई जार प्राप्त हुए हैं। सिंचाई का प्रमुख प्रमुख स्रोत वर्षा ही रहा होगा और इसके अतिरिक्त सिंचाई इसके अतिरिक्त सिंचाई के लिए जलाशय एवं कुआं कृत्रिम सिंचाई का इस्तेमाल होता था। नहर द्वारा सिंचाई का प्रमाण नहीं मिला। आपको बता दें, हड़प्पा के क्षेत्र से कहीं भी नहर द्वारा सिंचाई के साक्ष्य प्राप्त नहीं होते, अर्थात सिंचाई यहाँ से नहीं होती थी, नहर द्वारा सिंचाई नहीं होती थी। अभी तक कुल नौ फसलों की पहचान हुई, जिनमें मुख्यतः गेहूं, जौ, सरसों, कपास थी। गेहूं के ट्रिटिकम कैम्बटम तथा स्फेरोकोम नामक दो प्रजातियां मिली है। मटर की ब्रांसिका जूसी किस्म मिली है। लोथल से धान एवं बाजरा की खेती का पता चलता है। लोथल कहाँ है? लोथल गुजरात में है। यह जो है गुजरात में है, गुजरात में है और गुजरात में ये होने के कारण इसको जो है आ, होने लोथल जो इसका गोदी था, मुख्य रूप से बंदरगाह था, यहाँ से प्राप्त होता है। लोथल एवं रंगपुर से मृणमूर्तियों से लिपटी हुई धान की भूसी मिली है, धान की भूसी मिली है।
हुलास से हुलास से स्पष्टतः उत्तर सैंधव कालीन धान की खेती के प्रमाण मिले हैं। कृषि में अधिक अधिशेष उत्पादन के आधार पर ही नगरों का विकास हुआ होगा। नगरों का विकास अधिशेष उत्पादन के कारण हुआ होगा। लोगों के लिए आवश्यक उपकरण, मनोरंजन एवं अन्य आवश्यक वस्तुओं का निर्माण करते थे। इसका प्रमाण हमें अन्नागारों से मिलता है। व्यापारों, व्यापार ने अतिरिक्त कृषि उत्पादन को बढ़ावा दिया होगा और अतिरिक्त कृषि उत्पादन जब हुआ और यहीं से टैक्स प्रणाली की शुरुआत हो जाती है। अब ऐसा लगता है कि सैंधव के लोग टैक्स के रूप में जो है अनाज ही लेते रहे होंगे। व्यापार की बात करें, सैंधव सभ्यता के व्यापार की बात करें, आपको मैं बता दूं, गांव व शहर के मध्य व्यापार होता था एवं विविध हड़प्पाई स्थलों के मध्य व्यापार के अतिरिक्त मेसोपोटामिया, मिस्र, बहरीन, मकरान, संभवतः तुर्कमेनिस्तान से भी व्यापार होता था। आपको मैं बता दूं कि गांव और शहर के मध्य व्यापार ज़्यादा होता था, किंतु आपको मैं बता दूं इनके अतिरिक्त मेसोपोटामिया, मिस्र, बहरीन, मकरान, संभवतः तुर्कमेनिस्तान से भी व्यापारिक संबंध था भारतीयों का। मेसोपोटामिया से व्यापारिक संबंध पाषाण काल में हुआ होगा, जहां दिलमुन, बहरीन, मकरान एवं मेलुहा हड़प्पा के साथ व्यापार का उल्लेख है। विविध क्षेत्रों में ऐसी वस्तुओं का उत्पादन होता था जहां क्रमबद्ध कच्चा माल स्थानीय रूप से उपलब्ध नहीं था। इसने व्यापारिक आवश्यकताओं को बढ़ावा, बढ़ाया होगा। सारगोन के सुमेरियन लेख में दिलमून बहरीन को उगते हुए सूरज का देश कहा गया है, लेकिन वर्तमान में उगते हुए देश, उगते हुए सूरज का देश जापान को कहा जाता है, लेकिन प्राचीन
काल में बहरीन को उगते हुए सूरज का देश कहा जाता था। इस लेख में मकरान, माखन या मकरान तट, मेलुहा
सिंधु घाटी के बीच व्यापार का जिक्र हुआ था। व्यापार होता था, इस बात का स्पष्ट प्रमाण जो है किस बात से पता चलता है, आपको मैं बता दूं, मोहनजोदड़ो तथा लोथल से हाथी दांत के बने हुए तराजू के पलड़े प्राप्त होते हैं। आपको मैं बता दूं, मोहनजोदड़ो तथा लोथल से हाथी दांत के बने हुए तराजू के पलड़े प्राप्त होते हैं। मेसोपोटामिया से जल एवं थल दोनों मार्ग से व्यापार के प्रमाण प्राप्त होते हैं। उर से तांबे का श्रृंगारदान मिला है।
फैलाक से सेलखड़ी के विस्तृत मुहर मिली है। मोहन जोदड़ो के एक मुहर पर सुमेरियन नाव का चित्र अंकित है, जिससे इन दोनों देशों के बीच लाइसेंसिंग व्यवस्था के लिए मोहर लगाने का प्रमाण मिलता है। मिस्र से कम संपर्क रहा होगा, वहाँ से हड़प्पा प्रकार की गुड़िया प्राप्त हुई है। मिस्र से भारतीयों का कम संबंध था, लेकिन हड़प्पा प्रकार की गुड़िया प्राप्त हुई है। लोथल से गोरिल्ला की गति तथा ममी की एक आकृति प्राप्त, गति करते हुए गोरिल्ला की मूर्ति तथा एक ममी प्राप्त हुई है। हड़प्पा से मेसोपोटामिया को नियमित निर्यातित वस्तुएँ, सूती वस्त्र, इमारती लकड़ी, मसाला, हाथी दांत, उर, किस, कगास, निपुर आदि से एक दर्जन हड़प्पाई मोहरें प्राप्त होती। मेसोपोटामिया से हड़प्पा में आयातित वस्तुएँ कौन कौन सी थी? पत्थर मंगाए जाते थे से प्राप्त खानेदान मनका, मोहनजोदड़ो से प्राप्त तीन बेलनाकार मोहरें आदि प्राप्त हुई हैं। मध्य एशिया एवं पश्चिमी एशिया से घनिष्ठ व्यापारिक संबंध भी हुआ था उस समय। व्यापार की बात करें, व्यापारिक व्यापार के लिए जो है, व्यापार के लिए आजकल की तरह परिवहन का विकास तो नहीं हुआ था, केवल जल परिवहन का विकास। व्यापार के लिए जल परिवहन, जल परिवहन एवं थल परिवहन, स्थल परिवहन का विकास हुआ था। जल एवं थल मार्ग से व्यापार होता था। माल ढोने के लिए ठोस पहिए वाले बैलगाड़ी का इस्तेमाल होता था। मोहन लोथल के पुरावशेष से पोत निर्माण, आयात, आयताकार बंदरगाह एवं नाव द्वारा समुद्री व्यापार का प्रमाण मिलता है। यहाँ से पक्की मिट्टी के बने जहाज़ का नमूना मिला है। हड़प्पा में कांसे की गाड़ी का नमूना मिला है। भी भगत राव कीम नदी के किनारे भगत राव, मेघम नर्मदा के किनारे है, प्रभास पाटम हरिण नदी के किनारे है, लोथल जो है भोगवा एवं साबरमती के संगम पर है। सुतकांगेडोर एवं सुतकागोह मकरान तट पर आदि तटवर्ती व्यापारिक केंद्र रहे होंगे। आपको बता दें, उस समय भगवत राव, मेघम, प्रभास पाटन, लोथल, सुतकांगेडोर, सुतकाकोह, मकरान आदि जो है व्यापारिक केंद्र के रूप में जाने जाते थे। ये विभिन्न नदियों के किनारे पर स्थित थे। इनको व्यापारिक केंद्र के रूप में उस समय चिन्हित किया गया है। विनियमित विनिमय के साधन के रूप में आपको बता दें तो विनिमय का साधन जो है उस समय केवल वस्तु प्रणाली थी। विनिमय के साधन के रूप में वस्तु प्रणाली का प्रयोग किया जाता था क्योंकि मुद्रा का विकास नहीं हो पाया था। आपको बता दें सैंधव सभ्यता में मुद्रा का विकास नहीं पाया गया है। मुद्रा के विकास, मुद्रा का विकास न होने के कारण वस्तुओं का आदान प्रदान ही प्रायः प्रचलन में था। और जो इसमें मुहरें प्राप्त हुई हैं, मुहरें प्रायः जो है लाइसेंस के लिए प्रयोग की जाती रही होंगी, किंतु इन्हें लाइसेंस एवं छाप के रूप में प्रयोग किया जाता। जो मोहरें थी इसमें इसको प्रयोग किया जाता था। लिपि का विकास व्यापार के लिए उपयुक्त था। माप तौल की इकाई की बात करें तो एक रूप इकाई जो 16 के अनुपात पर आधारित थी, लंबाई सैंतीस दशमलव छह सेंटीमीटर, एक फुट एक फुट इकाई पर आधारित थी। मोहनजोदड़ो से सीप और लोथल से हाथी दांत का बना एक पैमाना प्राप्त हुआ है। स्केल मिलता है तराजू सुतकागोडोर से मिला है। आपको तो पूछ लें कि तराजू कहाँ से मिला है, तो सुरकोटदा से मिला है। हाथी दांत का बना हुआ एक पैमाना कहाँ मिला है, मोहनजोदड़ो से मिला है। और लोथल से सीप का बना, मोहनजोदड़ो से सीप का, लोथल से हाथी दांत का बना हुआ एक स्केल प्राप्त हुआ। ये जो है सैंधव सभ्यता के मुख्य रूप से ये विशेषता रही है। आपको मैं बता दूं कि हड़प्पाई जो नगर थे, हड़प्पाई जो नगर थे वह आयताकार बने हुए थे। किस तरह से बने हुए थे? आयताकार। आयताकार का मतलब समझ रहे हैं ना, इस तरह से बसे हुए थे समकोण पर। ये जो है नगर होता था, इसको आप राजपथ कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? राजपथ कह सकते हैं। ये क्या होता था? राजपथ होता था। ये जो है आपका राजपथ होता था। क्या होता था? राजपथ होता था। और ये राजपथ जो है चौड़े होते थे। क्या होते थे? चौड़े होते थे राजपथ। ये राजपथ होते थे और ये एक दूसरे को समकोण पर काटते थे। कैसे होते थे? समकोण पर काटते हुए नजर आते थे। क्या होते थे? समकोण पर काटते हुए नजर आते थे। ठीक है, किस पर काटते थे? समकोण पर काटते हुए सड़कें थी। और इन सड़कों को क्या कहा जाता था? इनको जो है राजपथ कहा जाता था। इसको जो है राजपथ या आप कह सकते हैं एन एच।
जो है इनको जो है क्या कहा जाता था, एन एच कहा जाता था। क्या कहा जाता था? ये जो होते थे राजपथ होते थे और इन्हें एन एच कहा जाता था, नेशनल हाईवे कहा जाता था। ये राजपथ होते थे इनके, और ये एक दूसरे को नब्बे अंश अर्थात खंभों पर काटते थे। और ये सभ्यता प्रायः इस तरह की बनी बसी हुई थी, और जिसको कहा जाता था क्या, और त्रिभुजाकार सभ्यता कहा गया है। नब्बे अंश पर एक दूसरे को काटते थे। जो घर होते थे, घर प्रायः जो बने होते थे, घर और घर जो है प्रायः जो बने होते थे, ये गली यहाँ से गुजरती थी, राजपथ के बगल से जो गली गुजरती थी, गलियों में इनके दरवाजे खुलते थे। इधर मुख्य मार्ग पर दरवाजे न खुल करके गलियों की तरफ खुलते थे, गलियों की तरफ इनके दरवाजे हमेशा खुलते थे, मुख्य मार्ग पर नहीं खुलते थे। और यहाँ पर जल निकासी की व्यवस्था होती थी। राजपथ के ठीक बगल बगल नालियाँ होती थी, नालियाँ घरों की नालियाँ इन नालियों से मिल जाती थी, फिर ये बड़े नालों में मिल जाते थे, बड़े नालों से ये जो है नदी तक जाते थे। नदी तक जाने के पहले इनमें एक मटके बनाने की प्रथा थी। इस तरह के मटके बने होते थे और मटकों में जो है ये मटके होते थे और मटकों में जो है छिद्र होते थे। ठीक है, जो ये मटके होते थे, मटकों में क्या होता था, छिद्र होता था। और ये मटके जो होते थे, मटकों में क्या होता था, छिद्र होता था। और इसमें जो छिद्र होते थे जिससे कूड़े करकट जो है यहाँ पर रुक जाते थे और नदी में फिर छन छन करके जल जो है भारी मात्रा में छन छन करके नदियों तक जाता था। और सड़कों के किनारे, सड़कों के किनारे जो ये सड़क होते थे, सड़क के किनारे जगह जगह पर चबूतरे मिले हैं। चबूतरों का उपयोग प्राय या तो अन्न को इकट्ठा करने के लिए, अन्न इकट्ठा करने के लिए या तो बनाया गया था इनका, अन्न को इकट्ठा करने के लिए, या तो इनका उपयोग जो है दुकान के रूप में होता था, या तो दुकान के रूप में होता था। ठीक है, या तो इसको इस रूप में किया जाता या इनका उपयोग जो है दुकान के रूप में किया जाता था। इस तरह से इनका उपयोग होता था। आपको मैं बता दूं कि मोहनजोदड़ो या हड़प्पाई जो नगर थे, इनमें जो है अगला जो आपका मैं चैप्टर लूँगा वो आपका कला है। क्या है? कला। कला लेंगे, इसकी सैंधव कला की चर्चा करेंगे, किस तरह से सैंधव सभ्यता धर्म और किस तरह से ये सैंधव सभ्यता संस्कृति में बदल जाती, इसके बारे में चर्चा करेंगे। आपको मैं बता दूं कि जो सैंधव सभ्यता है यह जो है नगरीय सभ्यता थी और इसी के आधार पर इस सभ्यता का विकास हुआ होगा और यह सभ्यता निश्चित रूप से विश्व की सर्वश्रेष्ठ सभ्यताओं में से एक थी। अब आपको कला बताएंगे, कला के बाद इसके नगर नियोजन की विधिवत चर्चा करेंगे। इसका नगर नियोजन जो है प्राय इस सभ्यता की सबसे बड़ी विशेषता है। फिर इस सभ्यता की देन बताएंगे, इस सभ्यता की देन के बाद इस सभ्यता से कौन-कौन से मुख्य परीक्षा में अभी तक प्रश्न आए हैं या आ सकते हैं उसकी चर्चा करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास में, तब के लिए जय हिंद। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद।